साल दो हजार दो में आईपन देवदास शायद ही किसी ने इस फिल्म को अब तक बुलाया हो ये वो रोमेंटिक ग्रामा फिल्म थे जिसे डिरेक किया था संजोलिला भंसाली ने जो कि साल 1917 में शरत चंदर चट्योपाध्याई की नौबल देवदास पर आधारे थी खैर ये फिल्म तो काफी पहली ही आ गए थी फिल्म में थी कहानी पारोफ देवदास और चंदर मुखी की आप जानकर होंगे हैरान लेकिन एक बाफर से देवदास की भूमिका में नजर आएंगे एक आर्टिस्ट चीहाँ थीटर आर्टिस्ट का कारनामा आप देखेंगे एक प्ले में जिसका नाम देवदास है वल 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 एज़ी पी वर्ल्ड होस्ट अनिबिलिंग और फर्स लुक और प्ले देवदास की हम बात करें हैं जहां पर थीटर की खुबस्वत हसीना ने एश्वर्या राय बच्चन की देवदास लुक को जबर्दस टकट देने की है कोशिश देखिए जराद पारो जो इस फिल्म की होंगी इस प्ले की होंगी वो कितनी खुबस्वत नजर आई हैं और इसे लेकर उनकी फुल टू है तैयारी जो की साल दो हज़ार दो में आई फिल्म देवदास की पारो को पूरी तरह से रिप्लेस करने के लिए तैयार हो चुकी है क्या इश्वरे राय बच्चन के बड़ा चटका होगा ये क्यों नहीं की तरहा पारो की रोल में इस बार ये नहीं हसीना चचा बटोरने वाली है देखना होगा दिल्चस्प फिरहाल सुनते इस बारे में आर्टिस्ट का क्या कहना है देवदास प्ले के टीम का क्या कहना है इंदी एंग्लिश इंदी इंगे ते दुर आए ते बिच एक बार्डवी का उनके तुर्वा ने चाहते हैं आफ से चुटब है अप्टर जोड़ा हूं दिल्ली इम्हए शुरुआत से च्टेट से एक ती और टेलिवीजिन की जब शुरुआत की तब उसके बीच में साथ आ वाट साल से एक चुपके से एक कॉमड़ी प्ले करता रहा हूं, तो स्टेज से मैं कभी अलग होता नहीं, मुझे मेरी बैटरी का चार्जर लगता है, कि जब भी मुझे अपनी एक्टिंग बैटरी को रिचार्ज करना होता है, तो महां स्टेज के पास चरा आता हूं, और I think एक अच्छे वे में एक नई शुरुआत करने का मौका मिलता है, स्टेज पेक अक्टर को, और वो सारी बाते पीछे चुड़ गए हैं, वो पिछले जन्मों में चले गया हैं, वापस से शुरू करने के लिए इस कहानी को, तो मैं सरफ इतना कहना चाहता हूं, कि यह जितने पैशन से बनाया जा रहा है, और जिस पैशन से आपको दिखाया जाएगा, आम शुर वो आपके पास रहेगा, वो नशा, वो कहानी, वो संगीत, वो नृत्य, जो मौसीकी है, जो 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 क्रेजिनेस है देवदास की, वो आपके साथ रहेगी, मेर बास मैं बोलता रहूंग करता हैं, वो आपने लगी से पास है, खिर्थ मोड़ियो की बास मैं यहां प्ली पिरेहर्स करते ताइम, आपके सबसे जादा चाल निग्रोल है, हुशन करते हैं, जो प्ली पिरेहां है, प्ली शुक्तिने करते हैं, देवड़ियों की लेज़ोंगा क्यों पिर्वा से जो नहीं इतने इमोशनल वे में डील करना पड़ रहा है, हर एक दिन, मतलब रहा है, हम बज में टोक हैं, नहीं चंदर्मुखी का वी अभी पार। जैसे एक पहलू इन्होंने कहा, या इस वाली कहानी में आपको देवदास की कहानी से जितनी खलिशे होती है, जैसे एक पहलू इन्होंने कहा या एक पारो का क्या हुआ, या आप जब देवदास देखने आते हैं, तो आपको पता होता है कि एक दर्द लेकर आपको घर जाना है, ये सारी खलिशे मिटाई दिये हैं हमारी डिरेक्टर ने, I am sure आप एक सुलेस और एक अपनी ही तरीके का एक पीस, एक नया पहलू लेकर घ जाएंगे और इतना सुन्दर म्यूजिक लेकर घर जाएंगे कि वो आपके जहन से छूटेगा नहीं, तो हमारा म्यूजिक एक अलग अलबम के रूप में आप लोग के सामने आएगा, उसे जरूर सुनेगा, हम आपको प्रॉमिस कर रहे हैं कि आप हमें उस म्यूजिक के ल अपने किरदार को समझ कर वो बन जाना और उसे ठीक तरीके से निभा पाना जिस तरीके से आपकी कहानी चाहती है, ये सबसे बड़ी बात है, मुझे लगता है, और हाँ थियोटर के अगर बात करे तो डेफिनिटल यहाँ पर क्यूंकि टेक रीटेक होते नहीं है, आप ये कहने ही सकते के ये लाइन मैं फिर से कहूं, या सॉरी गल्ती हो गई, तो आपको वो चलते रहना पड़ता है, वो करते रहना पड़ता है, तो एक प्रोसेस रहती है हमेशा, और मोधन चैलेंच मुझे लगता है वो प्रोसेस बहुत सुन्दर है, और वो आपको जोन में इसे हम अक्टर्स की आदिते होती हैं, रोल करने के बाद और खासकर अगर आपको किछी रोल के लिए शौरत मिल जाए, तो आपकी कुछ हैबिट्स बन जाती है, आप एक टोन में बोलते हैं, आप एक तरीके से खड़े होते हैं, इस प्ले में वो सब भूलना पड़ा, यह होती हैं, आप अंदर सौल में ढूंडना पड़ेगा, अन रिष्टों के बारे में आपकी क्या फिelinizग्स हैं, और यह उस पागल्फन्थी की बिना नहीं हो सकता, यह किसी स्टाइल के चलते नहीं काम चलेगा, यह मेरे आवाज के चलते नहीं चलेगा, यह किसी भी बात से नहीं चलेगा यह उस पागलपंती पे ही चलेगा उस पैशन से ही चलेगा और सब उसमें डूब गए हैं अब दो चार महीने के बाद अगर आपको ख़बर आए कि हम सब किसी ना किसी साइक्याट्रिक हॉस्पिलिक है तो ज्यादा है रान मत हुए अगर बात की जाए तो वाल 255 की फिल्म है और एक 2000 कुछ की फिल्म है और जो बिमल्रॉय ने ब्लैक इंवाइट में रीक्रीट किया कलकत्ता उस दौर को दिखाया जो अमीरी गरी भी दिखाई और जो बंसाली साब करते हैं वो जमीन आसमान का फरका आप कंपैर नहीं कर पाएंगे उनको मेरी परस्नल प्रेफरेंस बिमल्रॉय बाली है पर वह मैं एक्टर की पोई डिवीव से नहीं कहा रहा हूं मैं कहा ने कहानी के पई जाया है मुझे उसमें जादा घ्रेजडी महसूस होती है और कहीं मेरी शुरूआत महां से मैंने सोचा था कि मैं सुरूआत महां से करूँँगा और पह तो फिलने एक महिने में वोफ नी इचिएशिन तख कहुंछ होंगे MRC ॉन्यूर केसिए को लो गो तहों देखने हैं कंड़ कॉलें वनी रखोगी विचया कि आज बोरी झाल पंगी देहुख वुट चुन कियामे, तन दोको खोड़ेat को सैना है तो निगे बिल्कुल गलत पॉइंट है, लोग बहुत ही बहुत ही च्ट्रॉंगली कह पाऊंगे क्योंकि मैं बहुत ज्यादा थियुटर कर रहे हूं पछले पात सालों से थियुटर नाटक देखने आरे वाले लोग उनको इस बात की इतनी ज्यादा वैल्यू है कि हम लोग सामने बैठकर एक एक एक्सपिरियन्स ले पा रहे हैं जैसे आप अगर डेवदास की बात की जाए तो देव पारू नदी पर है तो उनको लगेगा कि हम भी उनके साथ नदी पर है इसकी वैल्यू है रियल एक्सपिरियन्स है वो आप हाथ बढ़ा कर किसी को छूपाएंगे इतना रियल है जिसकी वैल्यू है ओडियंस को और ऐस कम हो रहा है अपने अपनी मीडियम के अपनी एक पहचान है मुझे लग रहा है अपसे हाथ बढ़ाएंगे तो मैं आगे छू लोगा को इसी बात नहीं है बात लड़किया आने वाली है जो पॉइंट सथ मुझ है जो मैं इंडॉर्स करना चाहता हूँ है कि दुनिया भर मे ब्रॉडवे स्टेजिस होते हैं थेटर होते हैं जो अगर आप कभी उन शहरों में उन देशों में जाएं तो आप कई डॉलर कई योरो खर्च कर स्पैशली वो प्रोड़क्शन देखने जाते हैं जो सालों साल दशकों तक चलती है पर प्रोड़क्शन अक्टर बुड़े िके साथ इस किसम की प्रोड़क्शन जब लोगों के सामने आएंगी तो मुझे लगता है कि यह और भी ऐसा होगा लो घब फूमने आएंगे भूख ऐंगे देवतास देखने दिलाएं क्या भाध तकले योटा है झाल झाल